अब क्या करोगे रॉनी एक नई सच्चाई की जिन्दगी शुरू करोगे या वापस पुराने जुर्म के रास्ते पास अब तुम और नहीं भाग सकते रोनी ऐसा तुम सोचते हो इस बात तो तुमने मुझे पकड़ लिया है शक्तिमान लेकिन मैं लोट के जरूरा हूँगा याद रखना झाल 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 मेरी आखे खराब हो गए है या फिर मेरा पुराना दोस्त वेहान ही शक्ती मान है मैं तुम्हें धून निकालूँगा मेरे दोस्त और फिर मैं अपना हिस्ताब चुपता करूँगा थोड़ी सी कमजोरी आ गई है जेल में रहकर लेकिन तुम दोनों ने एक कदम भी आगे बढ़ाया तो तुम्हारी बैंड बजा दूँगा रहका तूफार्ट तुम कितने पतले हो गए हो जेल में तुम्हें कुछ खाने को नहीं दिया क्या पिकर नाट हम तुम्हें दावत पर ले जाएंगे आज केला मारा धंदा अच्छा चल रहा है इन छोटे मोटे कामों में मुझे कोई इंटरेस्ट नहीं है मेरे पास बहुत बड़ा प्लान है वाकई कमाल का प्लान हम उस चूजे को पकड़ने वाले हैं जिसने मुझे जेल भिजवाया था शक्तिमान? रानी शक्तिमान असीपि जैसा अनाड़ी नहीं है वो एक डरपोक आदमी है और मैं जानता हूँ शक्तिमान कौन है? शक्तिमान कौन है? ओ सच मे? चीज कहो पर कौन सा ओय हो तुझे चीज बोलना है खाना नहीं है समझा दो वैसे यह पिछले साल से तो अच्छी है इसमें तुम कम बहुंदू लग रहे हो उम्मीद करता हूँ इस बार मेरी फोटो अच्छी आये पिछले साल तो मैं फुटबॉल की तरह लग रहा था वो भी मोटी वाली चीज कहो पनीर क्या यह मत कहना कि बहुत बुरी है ठीक है इतनी भी बुरी नहीं है सिवाए तुम्हारे फोगे हुए चेहरे के और उस पर ऐसी स्माइल क्या टढरे पिए्धी जये है स्ट्प्प्रिव कहारे हुए आए हमारा पीछा क्यों कर रहे हो दुश्मन के दुश्मन को हमेशा दोस्त कहते हैं क्या बक्वास कर रहे हो, कौन हो तुम मेरा कार्ड, डॉक्टर जैकल, जिर्म का साइंटिस्ट, खतरनाख चीजों का डिजाइनर, सबाही और डर का बाद्शाफ अपॉइन्मेंट के लिए कॉल करें, अब मैं खुद अपनी कितनी तारिफ करूँ, इतना ही काफी है ओ हो, मतलब तुम बहुत बड़े संकी हो, मैं इंप्रेस हुआ, बोलो चाहते क्या हो मैं शक्तिमान का बहुत बड़ा फैन हूँ, मैंने उसकी सारी कॉमिक बुक्स पड़ी है मैंने कहीं से सुना हैं कि तुम जानते हो कि शक्तिमान कौन है हाँ, मैं अच्छी तरह जानता हूँ, और मुझे जेल भीजने के लिए मैं उससे अपना बदला ले कर रहूँगा तुम ऐसा मत सोचो कि तुम्हारे जानने से उसकी शक्ति कम हो जाएगी अगर मैं उसे आज तक नहीं डोक पाया, तो तुम्हारा तो सवाल दे मतला तुम क्या मुझे धमकी दे रहे हो तुम और तुम्हारे दोस्त मेरे खूफी अलाब में क्यों नहीं आ जाते वहां हम बाते कर सकते हैं, ज्यान की, संगीत की और शक्तिमान को खत्प करने की क्या मैं सच में इसमें इतना फुगा हुआ दिखता हूँ एक्सक्यूज मी, मैं इस फुटो में कैसा लग रहा हूँ बताओ ना अरे बाप रे, मैं बहुत मोटा हूँ, मैं सच में आलू जैसा लग रहा हूँ, छीला हुआ आलू, मुझे अपना वजन कम करना ही होगा, अच्छा हूँ आज मैंने लंच में कम खाना लिया है अरे बाप रे, अगर मेरा फोटो इंटरनेट पर अपलोड हो गया, तो हर लड़की मुझे पर जोर-जोर से हसेगी, ये फोटो तो मुझे बर्बाद कर देगा चलो, अब बताओ मुझे, आखित कौन है शक्तिमान, उसका नाम वेहान है, शुरुवात तो अच्छी है, देखते हैं सर्ज पर ये नाम मिलता है या नहीं यहां तो हजारों वेहान है, उसका सर्ण इन क्या है? मुझे नहीं पता, मैं उससे सिर्फ वेहान के नाम से जानता हूँ, लेकिन वो भी मेरी तरह 21 साल का ही है रुकिये, वो ही था यही है वो वेहान आरिया, सॉफ्ट्वेर डिजाइन स्टुडेंट इंडर सिटी युनिविसिटी से प्रोफेसर ग्यानी का लाब असिस्टेंट उमने मेरा काम आसान बना दिया मैंने तुम्हें बचाने के लिए रोका है बेवकूफों अगर वेहान सच में शक्तिमान है तो तुम्हारे ये खिलोने उसका बाल भी बाका नहीं कर पाएंगे और मुझे अब भी विश्वास नहीं हो रहा कि ये लोका शक्तिमान है ज्यानी का असिस्टेंट तो बिलकुल डर्पोक और भोंदू है ये किस एंगल से तुम्हें शक्तिमान नजर आ रहा है लेकिन अगर ऐसा है तो मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूँ उसे खत्म करने में चोड़ाई चोबीस लंबाई एक्कीस मैंने तो अपने टेलर से भी अच्छा काम किया है खतर्राख है ये इन सूट में लगी मोटर्स तुम्हारी लड़ने की ताकत को दुगना कर देगी और तुम्हारा आमान न्यूकलिय धमाके को बड़ी आसानी से जेल सकेगा ये तो सिर्फ स्टील के फैंसी सूट लग रहे हैं तुम यकीन से कैसे कह सकते हो कि ये ठीक से काम करेंगे तो चलो पता लगाते हैं ये तो कमाल का है अब हम तीनों को कोई नहीं रोप पाएगा आज से हम हैं त्री शक्ति कंप्यूटर लैब कहा है वहां पर मुझे कुछ कोट्स चेक करवाने हैं प्रोफेसर से तुम दोनों से बाद मिलता हूं बाई कवाल के सूट्स हैं ये तो मुझे किसी ने बताया ने कि आपर फिल्म की शूटिंग चल रही है क्या कोई रोल बोल है मेरे लिए है यह लोड रोल रोनी तुम यहां क्या कर रहे हो मैं यहां पर शक्तिमान को ढूंड रहा हूं शक्तिमान शक्तिमान बस तभी आता है जब किसी की जान खत्रे में होती है तो कुम खत्रे में हो मिल जान मैं जानता हूँ तुम ही हो शक्तिमा यह क्या कह रहे हो तुम विहान सिर्फ एक स्टूडेंट है हम सब की तरह सही कहा है इसने विहान तो शक्तिमान के पैजामे में फिट भी नहीं होता तो शक्तिमान होना तो दूर की बात है जिस रात हम तुम्हारा पीछा कर रहे थे उस वहां कोई मौजूद नहीं था फिर कैसे तुमहरे गायब होने के ठीक दो सेकंड बाद ही शक्तिमान अचानक वहां गया यह इतिफाक भी तो हो सकता है तुम्हें कोई भलत फैमी हुई है रोनी मैं शक्तिमान नहीं हूँ बलकि सौफ्टर बनाने वाला भूंदू हूँ इसे अकेला छोड़ दो लगता है अब मुझे हीरो बनने का मौका मिल जाएगा ओए तुम्हें मेरे दोस्तों का सामना करने से पहले पहलवान का सामना करना पड़ेगा मोटू पहलवान का मेरी तो हवा निकलने वाली है तुम ठीक तो हो ना बंपी तुम दो दिखाई दे रहे हो वेहान अगर तुम यहां बदला लेने आये हो क्योंकि मैंने एसीप को बताया और तुम जेल चले गए तुम मेरे दोस्तों को बीच में लाने की कोई जरौत नहीं है और यह शक्तीमान की जूटी कहानिया बनाना बंद करो इसी वक्त तुम मुझसे बदला लेना चाहते हो तो ले लो पर मेरे दोस्तों को अकिला छोड़ दो मैं तुमसे आज सारा सच उगलवा के रहूँगा बता दो सबको बता दो कि तुम शक्तीमान हो वरना मैं सारी यूनिवर्सिटी को उड़ा दूँगा प्लीज रोनी ऐसा मत करो बाकी स्टूडेंट्स को जाने दो इनका हमारे जगड़े से कोई लेना देना नहीं है नहीं है, पर इनका शक्तिमान से तो लेना देना है ना, शक्तिमान इन सभी स्टुडेंट्स को कुछ भी नहीं होने देगा, और तुम्हारा सच बहुत ही जल्दी बहार आ जाएगा कोलू, मैंने अभी-अभी युनिवर्सिटी के अंदर एक बॉम्ब डिजेक्ट किया है, कहां ममी, कहां? बिल्दिक बी के हॉलवे में सुनिये, सीपी, एक बहुत ही बुरी ख़बर है जानता हूँ, मैं बुरी तरह हारने वाला हूँ आपका क्या कहना है, पूरी बाजी लगा दूँ मुझे लगता है आप पूरे बॉम्ब स्क्वाड को लेकर जल्दी से यहां आ जाएगे युनिवर्सिटी में बॉम्ब है क्या बॉम्ब? वहाँ नहीं अकल के तुष्मन यहां युनिवर्सिटी के अंदर आपने तो मुझे डरा ही दिया था ठीक है, मैं अपना गेम खत्म करके वहां आता हूँ बेवकूफ, ये बॉम मुझे ही डिफ्यूज करना होगा गोलू, सफल के देचा प्रोफेसर, आप यहां क्यू आयो हो? इस बॉम से युनिवर्सिटी में कोई भी जगे सेफ नहीं है प्लास्टिक एक्स्प्लोजियूज वो भी पुराने टाइमर के साथ इने डिफ्यूज करना मुश्किल नहीं होगा मुश्किल ही नहीं ग्यानी, इस बॉम को डिफ्यूज करना ना मुम्चिन है और अगर तुमने मेरे रिमोट के सिगनल को रोका तो यह अपने आप फच जाएगा और इसमें एज कैमरा भी लगा हुआ है तुम्हारी खटिया शकल ज्यादा देर देखेगा तो यह फच जाएगा इन बच्चों को जाने दो शैतान कहीं के प्रफेसर क्यों शक्ति मान लड़ते क्यों नहीं हो विहान कैसे इनसान हो तुम सब लोग शांत रहिए अब सब बिलकुल सुरक्षित हैं आपके एसीपी बेस्ट बंदी बचाओ दूथ हैं तो तुम लोग वो बत्तमीज बेकार बतमाशों जिन्होंने मेरा खेल बिगार दिया जल्दी हाथ उपर करो वरना मुझे गोली चलानी पड़ेगी तुम तुम लोग बहुत समझदार मालूम होते हो मुझे मन्जूर है क्या मन्जूर है आफिसर यही कि पैंट उठाकर भागो सोचो वे हाँ हर मुश्किल का कोई न कोई रास्ता जरूर होता है सोचो प्रणाम गुरुजी आज मैं पूरे दिन से सच्चे मन सिध्यान लगा रहा हूं लेकिन मैं बहुत अलग मैंसूस कर रहा हूं ऐसा लग रहा है जैसे मैं खुद की ही परचाई हूं आपको क्या दिखाई दे रहा है वो ही सहट बुद्धिमान सच्चा शिष्य जो मैं हमेशा देखता हूं वेहान अगभुद प्रदर्शन जाल था वेहान मेरी आखे भी नहीं पहचान पाई मैं जानता हूं शक्तिमान तुम ही हो वेहान तुम बच्पन में भी नाटक में जीरो थे और आज भी जीरो हो तुझे में उपको नहीं बना सकते शक्तिमान किसी और का इंतजार कर रहे थे क्या तुम तो तुम आही गए अब तुम्हारा पचना नामुम्किन है कहां जला किया को शक्तिमान वो पो शक्तिमान वो पो तुम इसे फटने से नहीं रोख पाओगे शक्तिमान हम इस धमाके से तो बच जाएंगे लेकिन और कोई नहीं बच पाएगा तुम भी बच जाओगे शक्तिमान लेकिन इन सब मासुमों की जान से हाथ धोकर अब तुम भी दर्द का मतलब समझ जाओगे तुम भी लेकिन स्री शक्ति से पंगाम मतले न शक्तिमान बहुना जुर लो खो जुछ tempo én मैंने तुम बेवकूफों से कहा था कि वो चश्मिस भूंदू वेहान किसी भी हाल में शक्तिमान नहीं हो सकता है मैंने तुम्हें पहले भी कहा था रो नहीं तुम्हें वेहान की बात मान लेनी चाहिए थी और जुर्म का रासा छोड़ देना चाहिए था अब तुम्हारे पास कोई रास्ता नहीं है सिवाए जेल जाने के वेहान तो है ही भूंदू और साथ में तुम भी मेरा रास्ता जेल के अंदर नहीं, जेल से बाहर जाता है, वो भी अपने एरिया में जाते जाते मैं इस जगा को पूरी तरह तबाह करके जाऊंगा ये तो बाम है कहा भाग रहे हो टुचे टपोरी टुटपुन्जी चोर लगता है, एक बार और काम्यावी से बंदियों को हादसे से बचा लिया अगर कभी तुम्हें मेरी प्रोफेशनल मदद की जरूरत लगे, तो पेजी जग भुला लेना नहीं, नहीं, एसेपी, ओ, आप चाहे तो इसे डी एने एविडेंस की लिए जांच करवा सकते हैं इसे होश आते ही ये ठीक हो जाएगा, ओ, शक्तीमान, हमें बचाने के लिए शुक्रिया, ये तो मेरा फर्ज है, सच में, सच में, जरूर, मैं हमेशा तुम्हारी और सब की रक्षा के लिए लड़ता रहूँगा, वेहाद, तुम ठीक तो हो ना, मैं ठीक हूँ लीना, काश मैं भी शक्तीमान की तरह शक्तिशालिय और बहदुर होता, फिर तुम मुझे भी गले लगाती ना, कि तुम्हें किसे पता कि मैंने शक्तिमान को गले लगाया तुम तो जमीन पर उल्टे मूँ लेटे हुए थे मैंने शक्तिमान की परचाई देखी यहां पानी में पानी में पर उर क्तिमान की ओुमान के खबुमान की बजा है राद लेटे कि अर गर अर खब देखी यहां जिए यहां जिए जए तर विकि जए उडिया हैं इजएा यहां पानी निए डाद झाल झाल झाल